Hello friends, study with smartness में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम मध्य प्रदेश की न्यायपालिका के बारे में पढ़ेंगे। इसे पूरा डिटेल से पढ़ेंगे, इसके, इसका भारतीय संविधान में कहाँ पे उल्लेख किया गया है और किस तरीके से इसे परिभाषित किया गया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश की न्यायपालिका। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 के अंतर्गत प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय की स्थापना सुनिश्चित की गई है। अनुच्छेद 215 के अंतर्गत उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होता है, जिसका निर्णय आधिकारिक माना जाता है। उसके आधार पर अधीनस्थ न्यायालय अपना निर्णय देता है। अर्थात उच्च न्यायालय जिस प्रकार का निर्णय करेगा किसी भी केस से रिलेटेड, उसी के आधार पर अधीनस्थ न्यायालय अपना निर्णय देता है। एक राज्य के रूप में मध्य प्रदेश के गठन के पूर्व मध्य प्रदेश का न्यायालय जो है 2 जनवरी 1936 को भारत शासन अधिनियम 1935 की धारा 108 के अंतर्गत नागपुर में स्थापित किया गया था। सबसे पहले मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय, मध्य प्रदेश में न्यायालय 2 जनवरी 1936 को स्थापित किया गया भारत शासन अधिनियम 1935 की धारा 108 के तहत, और यह नागपुर में स्थापित किया गया था। यदि ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि स्वतंत्रता से पूर्व मध्य प्रदेश का न्यायालय कहाँ था, तो आपको आंसर में नागपुर लगाना होगा। नेक्स्ट पॉइंट, जिसे वर्ष 1956 में जबलपुर में स्थानांतरित कर दिया गया। जब मध्य प्रदेश एक अलग राज्य बन गया तब मध्य प्रदेश का न्यायालय जबलपुर में स्थानांतरित कर दिया गया 1956 में। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ के भवन निर्माण राजा गोकुलदास ने अठारह सौ नवासी में करवाया था, जिसके वास्तुकार हेनरी इरविन थे। हेनरी इरविन थे। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ जबलपुर में तथा दो अन्य खंडपीठ 28 नवंबर 1968 में इंदौर और ग्वालियर में स्थापित की गईं। मध्य प्रदेश की तीसरी खंडपीठ की स्थापना भोपाल में प्रस्तावित है। इसमें कुछ विशेष आप लिख सकते हैं। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में प्रथम मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला थे। ये क्वेश्चन कई बार MPPSC में जा चुका है। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? एम हिदायतुल्ला, जिन्हें सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश, प्रथम मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश बनने का गौरव प्राप्त हुआ है। मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश सरोजनी सक्सेना थीं।
मध्य प्रदेश में महिला मुख्य न्यायाधीश सरोजनी सक्सेना थीं। वर्तमान में मध्य प्रदेश में मुख्य न्यायाधीश अजय कुमार मित्तल हैं और ये 25वें नंबर के न्यायाधीश हैं, 25वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं अजय कुमार मित्तल जी। तो आज के वीडियो में हमने मध्य प्रदेश में न्यायपालिका पढ़ा, जिसमें हमने हाई कोर्ट के बारे में, उच्च न्यायालय के बारे में पढ़ा। एक चीज़ और आप चाहें तो नोट कर सकते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 में, 214 में हाई कोर्ट के बारे में बताया गया है, जबकि 124 में, अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट के बारे में बताया गया है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।